हेलो मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है। आज हम 2025 का गणित का वायरल पेपर को हल करेंगे। जितने भी छात्र कक्षा 10 के हैं, ठीक है, कक्षा 10 के जितने भी छात्र हैं और जिनका 2025 में बोर्ड का एग्ज़ाम है, ठीक है, वो इस पेपर का संपूर्ण हल जरूर आप देखें। यही पेपर आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में देखने के लिए मिलेगा। जब आप बोर्ड एग्ज़ाम देने जाएंगे तो आपको जो प्रश्न पत्र मिलेगा सेम टू सेम इसी प्रकार का प्रश्न पत्र मिलने वाला है, ठीक है। देखिए, जब प्रश्न पत्र आपको मिलेगा तो यहाँ पे आपका पेपर का सेट दिया रहता है कि कौन सा सेट आपका है। जैसे ये पेपर का सेट डी एक्स है, ठीक है। आपको पेपर हल करने के लिए समय जो रहेगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का सम, समय मिलता है आपको, और ये प्रश्न पत्र रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहेगा। यहाँ पे नोट जो रहेगा उसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा कि प्रारंभ का जो पंद्रह मिनट होता है इस प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए आपको समय दिया जाता है। यहाँ पे इसके कुछ सामान्य निर्देश होते हैं, ठीक है। जो आप सामान्य निर्देश को पहले से जानते रहेंगे तो आपको बोर्ड के एग्जाम में किसी दूसरे से पूछने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। देखिए, यहाँ सामान्य निर्देश में जो इम्पोर्टेंट निर्देश है वो केवल आपको बता देते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे सेकंड वाला जो है कि इस प्रश्न पत्र जो होगा, ये प्रश्न पत्र जो होगा दो खंडों में, अ और ब दो खंडों में विभाजित होगा। और अगला जो होगा कि 20 अंक का बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, जिसका उत्तर आपको क्या करना रहता है, ओ एम आर सीट पर देना होता है। अब ये देखिए ओ एम आर सीट भरते समय ध्यान क्या देना है कि ओ एम आर सीट को एकदम ध्यान से भरिएगा, अन्यथा एक बार ओ एम आर सीट यदि आप भर देते हैं तो उससे आपको किसी प्रकार का काटना नहीं रहता है, न उस पर इरेजर का प्रयोग, न वाइटनर का प्रयोग कदापि नहीं करना रहता है, ठीक है। ये खंड अ में बीस बहुविकल्पी प्रश्न के बारे में था। अब देखिए अगला निर्देश जो आपका रहता है खंड ब रहता है, इसमें 50 अंक के विस्तृत उत्तरीय प्रश्न रहता है, जिसमें आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो रहता है रहता है उसका उत्तर आपको उत्तर पुस्तिका पे देना होता है, जो बोर्ड के एग्जाम में आपको मिलेगा। यहाँ पे इसके कुछ जो समान निर्देश है आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। सब निर्देश को जानने की जरूरत नहीं है, आपको मेन मेन जो इसके समान निर्देश थे आपको बता दीजिए। चलिए अब प्रश्न को हल करते हैं और बताते हैं कि किस प्रकार का प्रश्न आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है आपका खंड अ, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है। सभी प्रश्नों को आप एकदम डिटेल में बताने वाले हैं, ठीक है। देखिए पहला प्रश्न आपका है कि कौन सा अभाज्य संख्या का युग्म है। पहले आप समझिए सअभाज्य संख्या होता क्या है। सअभाज्य संख्या का मतलब समझ जाएंगे तो आप आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। देखिए सअभाज्य संख्या संख्या देखिए सअभाज्य संख्या का मतलब होता है कि जब दो संख्याओं का एच सी एफ जो होता है, मतलब महत्तम समापवर्तक एक आता है, तो उसे क्या कहा जाता है, सअभाज्य संख्या कहा जाता है। मतलब जब से दो संख्या आपको दे देगा तो उसका कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होना चाहिए। जैसे देखिए, जैसे तीन ले लेंगे और चार ले लेंगे, तीन और चार का पूछेंगे इसमें कॉमन क्या होगा तो बोलेंगे कुछ नहीं, इसका मतलब इसका एच सी एफ कितना होगा, एक होगा। ठीक है, यानी तीन जो होगा किसी संख्या से नहीं कटेगा और चार भी किसी दूसरे संख्या से नहीं कटेगा। जैसे चार दो से कट सकता है लेकिन दो से आपका तीन नहीं कटेगा ना, तो इसका उभयनिष्ठ गुणनखंड कुछ नहीं होगा। कहने का मतलब सीधा सीधा है कि एच सी एफ यदि दो संख्याओं का निकालेंगे एक आता है तो दोनों संख्या अभाज्य संख्या कहलाता है। चलिए अब ऑप्शन को हल करके बताते हैं। ये चार ऑप्शन आपके सामने है। देखिए अट्ठारह और पच्चीस का एच सी एफ निकालेंगे, ये बताइए कि अट्ठारह और पच्चीस का एच सी एफ कितना आ सकता है, आप ही बताइए। या इसका एच सी एफ निकाल के देखिएगा तो एक ही आएगा, क्योंकि इसका कोई उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं है। ठीक है, पाँच पंद्रह में देखिए, देखिए पाँच के भाग पाँच में देंगे कट जाएगा, पाँच के भाग पंद्रह में देंगे तभी कट जाएगा, इसलिए इसका आ, क्या हो जाएगा, कितना होगा, एच सी एफ पाँच हो जाएगा। देखिए इसका सात का भाग सात में देंगे कटेगा, सात का भाग इक्कीस में देंगे तभी कटेगा। यहाँ इकतीस से तिरानवे कटता है और यहाँ पे देखिए अट्ठारह से पच्चीस कटेगा नहीं, तो यहाँ पे सहभाज्य संख्या क्या होगा, तो इसका सही जवाब आपका ए वाला हो जाएगा। कौन सा होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा ये प्रश्न। अगला प्रश्न दूसरा नंबर का देखिए, कह रहा है एक सौ चौवालीस के अभाज्य गुणनखंडों में अभाज्य गुणनखंड की घातों का योग होगा। देखिए इस प्रश्न को आप कैसे लगाएंगे, देखिए एक सौ चौवालीस है तो पहले एक सौ चौवालीस का क्या कीजिएगा, गुणनखंड कीजिएगा। देखिए कैसे करेंगे, एक सौ चौवालीस का इस प्रकार से कीजिएगा, दो सात चौदह, दो दूना के चार, फिर दो से भाग देंगे छत्तीस बार में, फिर दो से देंगे अट्ठारह बार में, फिर दो से देंगे नौ बार में। ठीक है, इसको गुणनखंड कर लीजिएगा, फिर तीन से कटाइएगा, तितली के नौ, फिर तीन से तीन के तीन। अब देखिए इसको कैसे लिखा जाता है, इसको लिखेंगे तो लिखेंगे दो गुणे दो गुणे दो, जैसे लिखा जाता है ना। देखिए का को दो, एक दो तीन चार, चार को दो है, अब गुणे तीन गुणे तीन हो गया। अब इसको लिखना रहेगा घात के रूप में, तो दो पे देखिए दो कितने बार आए, चार बार, तो यहाँ पे चार घात हो जाएगा। तीन कितने बार आए, तीन पे दो घात आ जाएगा। यहाँ पे जो आपसे पूछ रहा है घातों का योग पूछ रहा है, तो यहाँ पे घात कितना है, चार है और दो है, तो चार और दो को जोड़ लीजिए, तो चार दो कितना आया, छः आ गया। तो घातों का योग कितना हुआ आपका, छः हुआ ना। तो यहाँ इसका सही जवाब कौन सा होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं और इसको हल करते हैं। ध्यान दीजिएगा, देखिए किस प्रकार से सवाल लगेगा। यहाँ पे दिया है यम के किस मान के लिए समीकरण युग्म यक्स माइनस दो वाई बराबर तीन और तीन एक्स प्लस एम वाई बराबर एक का अद्वितीय हल होगा। यहाँ पे पहले आपको समझना है कि अद्वितीय हल होता क्या है। जब अद्वितीय हल दिया रहता है तो उसका कंडीशन क्या होता है, तो देखिए अद्वितीय हल का जो कंडीशन होता है, यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये कंडीशन होता है A one upon A two Is not equal होगा B one upon B two. ये होता है अद्वितीय हल का कंडीशन। समझ में आ गया होगा ये चीज़। अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पे मान रखना है। देखिए यक्स का गुणांक जो होता है ए का मान होता है, वाई का गुणांक बी का होता है और सी का ये होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे रख लेते हैं, चलिए यहाँ पे रखते हैं। देखिए ध्यान दीजिएगा कैसे रखेंगे। यहाँ पे देखिए यक्स के बगल में कुछ नहीं, यहाँ पे सवाल में देखिए यक्स के बगल में कुछ है नहीं, तो यहाँ पे यक्स के बगल में कुछ नहीं तो कितना रखेंगे, एक। ए वन का मान हुआ एक, ए टू का रखना होगा तो इस समीकरण से रखिएगा। यक्स की जगह कितना है तीन, तो बटा में तीन हो जाएगी, ए टू का मान हो जाएगा is not equal. B one का मान कितना है तो वाई के बगल में जो मान होगा बी का होता है तो माइनस दो हो जाएगा, और बी टू का कितना हो जाएगा तो वाई के बगल में यम है तो यम ले लीजिए, ठीक है। अब इसको हल कर लीजिए। देखिए यम का एक में गुणा करेंगे यम होगा is not equal, तीन का करेंगे तीन दूना के छः हो जाएगा, तो यम बराबर कितना आया माइनस छः। यहाँ पे ऑप्शन में देखिए, देखिए यम बराबर माइनस छः, ये ऑप्शन मत लगा दीजिएगा, आपका गलत हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही होगा तो सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इस प्रकार से इस सवाल को लगाना रहता है। समझ में आ रहा होगा। देखिए प्रत्येक क्वेश्चन को एकदम डिटेल में बता रहे हैं और यही क्वेश्चन आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। अब देखिए अगला प्रश्न जो है यहाँ पे दिया है दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर अट्ठारह, एक्स माइनस दो वाई बराबर दो का हल होगा। इसको दो विधि से लगा सकते हैं। तो देखिए दोनों विधि में पहला विधि आपको समझाते हैं, पूरा डिटेल विधि समझाते हैं। देखिए कैसे लगाएंगे, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर कितना हो जाएगा अट्ठारह दिया है, चलिए इसको समीकरण एक मान लेते हैं। और यहाँ पर कितना दिया है यक्स माइनस दो वाई बराबर दो दिया है, ये समीकरण दो मान लेते हैं। अब देखिए इसको हल कैसे करेंगे, आपको पता है कि एक अक्षर बराबर होना चाहिए, जैसे यक्स है तो यक्स बराबर करने के लिए समीकरण दो में आप कितना से गुणा कर लेंगे दो से। तो यहाँ पे देखिए समीकरण एक को पहले लिख लीजिए, समीकरण एक है दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर अट्ठारह, ये समीकरण नंबर एक है। समीकरण दो में क्या कीजिएगा, दो से गुणा कर लीजिएगा। जब दो से गुणा करेंगे देखिए दो का एक्स में करेंगे दो एक्स हो जाएगा, माइनस तो माइनस, दो का दो में करेंगे दो दूना के चार वाई हो जाएगा, और दो का इसमें करेंगे दो दूना के चार हो जाएगा। ये समीकरण दो हो गया। अब देखिए इसमें क्या करते हैं, यक्स यक्स बराबर हो गया, यहाँ लिखेंगे घटाने पर, क्या करेंगे घटाने पर। जब घटाने पर लिखेंगे तभी नीचे का चिन्ह बदलेगा, देखिए माइनस हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। देखिए दो में से दो जाएगा जीरो, ये कट जाएगा, और चार और तीन जोड़ेंगे कितना हो जाएगा सात वाई हो जाएगा। अट्ठारह में से चार घटाएंगे कितना हो जाएगा आपका, तो अट्ठारह में चार घटाएंगे तो आपका हो जाएगा, ठीक है। देखिए अट्ठारह में चार घटाएंगे चौदह हो गए। यहाँ पे देखिए तीन और चार सात में होता है, यहाँ पे कितना होगा आपका सात होगा, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा चौदह बटा के सात, तो सात से कटाई सात के सात, सात दूना के चौदह, तो वाई का मान कितना हुआ दो हुआ ना। अब चलिए पहले वाई के देख लीजिए, वाई के कहीं दो दिया है कि नहीं दिया है, तो वाई बराबर दो हुआ, तो वाई बराबर देखिए सिर्फ यहाँ पे दो दिया, यहाँ पे वाई का मान आठ दिया, वाई का मान चार दिया, वाई का मान छः, तो वाई बराबर जब दो मिला तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। लेकिन इस सवाल को पूरा हल करके बता देते हैं कि ये सवाल लगेगा कैसे। तो वाई का मान दो हुआ। अब देखिए इस y का मान क्या करेंगे, समीकरण एक या दो किसी में रख लीजिएगा। तो देखिए समीकरण एक में क्या करते हैं, y की जगह पे दो रखते हैं।
दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर कितना अट्ठारह है। ये समीकरण नंबर एक है जिससे यक्स का मान ज्ञात करते हैं। देखिए दो एक्स प्लस तीन गुणे वाई की जगह पर दो रख लीजिएगा बराबर अट्ठारह हो जाएगा। देखिए दो एक्स प्लस तीन दुना के छः बराबर अट्ठारह हो जाएगा। अब देखिए दो एक्स बराबर अट्ठारह, छः को पक्षांतर कर लीजिए माइनस छः होगा। दो एक्स बराबर कितना घटा लीजिए कितना हो जाएगा बारह हो जाएगा। तो एक्स बराबर बारह बटा के दो, दो से कटेगा छः बार में। देखिए यक्स का मान छः और वाई का मान दो, और यही देखिए आपका ऑप्शन में दिया है यक्स का मान छः वाई का मान दो। तो इस प्रकार से इस सवाल को आप लगा सकते थे, ठीक है। तो इस प्रकार से सवालों को आपको पूरा डिटेल में समझा रहे हैं, ठीक है। यदि वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक जरूर साथ में कर दीजिएगा। अगला देखिए पाँचवा नंबर का कि के के किस मान के लिए रैखिक समीकरण युग्म यक्स प्लस के वाई बराबर एक तथा के एक्स प्लस वाई बराबर के स्क्वायर के अनेक हल होंगे। अब देखिए इस सवाल को लगाने के लिए पहले तो आपको पता होना चाहिए कि अनेक जब हल होता है तो उसका कंडीशन क्या होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे अनेक हल का कंडीशन होता है A one upon A two B one upon B two बराबर C one upon C two, ये कंडीशन होता है अनेक हल होने का। अब यहाँ पे देखिए ए वन का मान यक्स के बगल में जो मान होगा ए वन का होता है, यक्स के बगल में कुछ नहीं तो एक है, एक बटा के, यहाँ यक्स के बगल में के है तो के कर लीजिए बराबर बी वन का मान यानी वाई के बगल में जो होता है वो बी का मान होता है, तो वाई के बगल में के है तो के रखिए, यहाँ वाई के बगल में कुछ नहीं है तो एक है बराबर एक कर लीजिए बराबर सी वन के जगह पे देखिए यहाँ पे सी वन का मान एक है और सी टू का मान के स्क्वायर है। आपको क्या करना है, के का मान ज्ञात करना है, तो इन दोनों समीकरणों में किसी को आप हल कर लीजिएगा। चलिए इसको इसको दोनों को साथ में लेके हल करते हैं। जब इसको हल करेंगे देखिए के का के में गुणा करेंगे तो के स्क्वायर हो जाएगा और एक का एक में गुणा करेंगे तो एक हो जाएगा। यहाँ से केवल के का मान ज्ञात करना है तो दोनों पक्षों का करड़ी ले लेंगे, ठीक है, तो के बाहर आ जाएगा और एक का वर्गमूल प्लस माइनस कितना होता है एक होता है, के का मान कितना हो जाएगा प्लस माइनस एक। अब चलिए ऑप्शन को देखते हैं। ऑप्शन में देखेंगे तो देखिए प्लस एक भी दिया है और माइनस एक भी दिया है, लेकिन जब प्लस माइनस दिया रहता है तो वही वाला ऑप्शन आप सही लगाएंगे। तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया होगा कैसे ये सवाल लगाए हैं, ये देख सकते हैं आप एक बार। अब देखिए आपका अगला नंबर का सवाल है, देखिए अगला नंबर का सवाल आप कैसे लगाएंगे, बस ध्यान देते रहिए, आपको पूरा डिटेल में सवाल को बताएंगे फ्रेंड्स, ठीक है। अगला आपका सवाल है, यदि एक बटा की यक्स स्क्वायर माइनस दो बराबर एक बटा के सात हो तो यक्स का मान ज्ञात कीजिए। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे हल कर सकते हैं, तो पहले सवाल को लिखते हैं फिर इसको हल करते हैं। देखिए सवाल है एक बटा के यक्स स्क्वायर माइनस दो बराबर एक बटा के सात। अब इसको हल करके देखते हैं यक्स का मान कितना आएगा। चलिए हल करते हैं। देखिए जब भी इस प्रकार सवाल मिलेगा तो आप तिरिया गुणा कीजिए, सात का एक में कर लीजिएगा, इसका इसमें कीजिएगा। देखिए यक्स स्क्वायर माइनस दो, दो का एक में करेंगे तो कितना होगा, यक्स स्क्वायर माइनस दो होगा बराबर सात का एक में गुणा करेंगे सात हो जाएगा।
यहाँ से यक्स का मान ज्ञात करना तो यक्स स्क्वायर सात होगा, ये माइनस दो इधर आके प्लस दो हो जाएगा, तो यक्स स्क्वायर बराबर सात दो नौ हो जाएगा। स्क्वायर हटाने के लिए दोनों पक्षों का कर ही लेंगे। देखिए यक्स आपका बाहर हो जाएगा और नौ का वर्गमूल कितना हो जाएगा, प्लस माइनस तीन होगा। देखिए वर्गमूल जो होता है ना, किसी भी संख्या का वर्गमूल निकालते हैं तो उसका वर्गमूल हमेशा प्लस माइनस में ही आता है। तो यहाँ पे ऑप्शन देख लीजिए, प्लस माइनस तीन कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन देखेंगे तो आपका सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाइएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपके सामने सातवां नंबर का सवाल है, व्यास ए बी के एक वृत्त का केंद्र दिया है दो कामा माइनस तीन है, बी का निर्देशांक दिया है एक कामा चार है, तो ए का निर्देशांक आपसे पूछ रहा है। देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे, पहले नंबर तो <clears throat> देखिए पहले वृत्त बना के आपको बता देते हैं। देखिए ये वृत्त है, ठीक है, ये केंद्र होता है, इसका एक व्यास ये होता है, व्यास का नाम तो ए बी है और ये केंद्र है। ठीक है, देखिए यहाँ केंद्र कितना दिया है, दो कामा माइनस तीन, तो देखिए ये दो कामा माइनस तीन हो जाएगा। ठीक है, हो गया दो कामा माइनस तीन। इसके अलावा बी का निर्देशांक दिया है एक कामा चार, तो बी का निर्देशांक हो गया एक कामा चार। यहाँ पे ए का निर्देशांक पूछ रहा है, तो ए के निर्देशांक को हम क्या मान लेते हैं, यक्स और वाई मान लेते हैं। अब ये बताइए कि ए बी का जो एक केंद्र होता है, मध्य बिंदु होता है ना, तो यहाँ पे आप मध्य बिंदु निकालिएगा। देखिए मध्य बिंदु का निर्देशांक बराबर निर्देशांक बराबर क्या होता है, X one plus X two बटा के दो comma Y one plus Y two बटा के दो होता है। ये होता है फार्मूला मध्य बिंदु के निर्देशांक का। देखिए मध्य बिंदु आपका कितना है, दो कामा माइनस तीन है, तो यहाँ पे मध्य बिंदु दो कामा माइनस तीन रख लीजिए, बराबर कीजिए और कोष्टक बनाइए। देखिए यक्स वन के जगह पे पहला मान यक्स का है तो यक्स रखिए, इधर यक्स टू का मान क्या होता है, देखिए निर्देशांक में पहले यक्स का मान होता है फिर उसके बाद वाई का होता है। यक्स का मान यहाँ पे एक है तो एक कर लीजिए, बटा में दो कर लीजिए, कामा वाई का मान कितना है आपका, तो वाई की जगह पे वाई है, वाई वन के जगह पे वाई टू का मान चार है और बटा में दो कर लीजिए। अब इसको हल करना है, देखिए आप किस तरह हल करेंगे, तो देखिए यहाँ पे ये यक्स का मान होता है, ये वाई का होता है, तो क्या करेंगे इसका तुलना कर देंगे, तो यक्स से यक्स का तुलना कीजिएगा, वाई से वाई का तुलना करके हल कर लीजिए। देखिए जब तुलना करेंगे तो दो किसके बराबर होगा, ये यक्स बराबर हो जाएगा यक्स प्लस वन बटा के दो। इसको हल कीजिए, देखिए कैसे करेंगे, तिरिया गुणा दो का दो में करेंगे, दो दूना के चार हो जाएगा, ये यक्स प्लस एक हो जाएगा। अब क्या करेंगे, एक को पक्षांतर करेंगे तो चार एक इधर आएगा तो माइनस एक हो जाएगा, यक्स हो जाएगा, चार में से घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, तो यक्स का मान कितना आया आपका, तीन आया। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए, अब वाई वाला का तुलना कर लीजिए, तो यहाँ पे है माइनस तीन बराबर वाई प्लस चार बटा के दो, तुलना करें गुणा कर लीजिए, देखिए तीन गुणा करेंगे, दो का तीन में करेंगे दो तीन छः, वाई प्लस चार कर लीजिए, चार को पक्षांतर कर लीजिएगा, माइनस छः, चार इधर आके माइनस चार हो जाएगा, ये वाई हो जाएगा। अब जोड़ लीजिए तो माइनस माइनस जोड़ते हैं तो माइनस दस हो जाएगा, छः चार दस, वाई हो जाएगा। इसका मतलब यक्स का मान आया तीन, वाई का मान आया माइनस दस। निर्देशांक कितना हो जाएगा? देखिए निर्देशांक लिखेंगे तो कोष्टक में लिखा जाता है, तो हमेशा पहले यक्स का मान होता है फिर उसके बाद वाई का। तो यक्स का मान तीन है तो तीन रखिए, वाई का मान माइनस दस तो माइनस दस कर लीजिए। अब चलिए ऑप्शन में देखते हैं ये ऑप्शन में दिया कहाँ पे है, तीन कामा माइनस दस। तो चलिए आप देखते हैं कितना आया था, तीन कामा माइनस दस। तो देखिए तीन कामा माइनस दस ये है, और ऑप्शन को लगाते समय ध्यान दीजिएगा, इसलिए कि दस कामा तीन है, तीन कामा दस है, माइनस दस कामा तीन है, तो ऑप्शन नहीं ध्यान से लगाएंगे ना तो आप ऑप्शन को गलती कर लेंगे, ठीक है। सवाल सही लगा के भी आप गलती कर लेंगे, इसलिए चारों ऑप्शन को ध्यान में देख के तब लगाइएगा, तो डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इसलिए कि देखिए आपका कितना आया था एक बार देख सकते हैं, तीन कामा माइनस दस, और यहाँ पर कितना है तीन कामा माइनस दस, ये आपका है, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब देखिए अगला प्रश्न देखिए आप, आठवां नंबर का क्या है, ठीक है, देखिए यहाँ पे पूरा देख लीजिए। ये तीन एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस के बराबर जीरो के मूल बराबर हो तो के का मान ज्ञात कीजिए। अब देखिए इसका, इसको कैसे हल करेंगे, पहले समीकरण को लिख लेते हैं। देखिए तीन एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स प्लस के बराबर ये जीरो है आपका, क्या है, जीरो है। देखिए आपका यक्स के बगल में जो मान होता है ये ए का होता है, ये किसका होता है, बी का, ये किसका होता है, सी का होता है, ये जानते रहिएगा। जब मूल बराबर होता है, ध्यान दीजिए कंडीशन क्या होता है, मूल बराबर होगा, इसका कंडीशन होता है कि B square minus four A C बराबर ये जीरो होता है। जब मूल बराबर होता है तो B square minus four A C बराबर जीरो। बी का मान कितना है, देखिए बी का मान माइनस बारह, तो माइनस बारह का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस चार गुणे ए के जगह कितना है, तीन है, और सी के जगह कितना है, के है, और बराबर जीरो कर लीजिए। इसको हल कीजिए, देखिए बारह के स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस, और माइनस के स्क्वायर हमेशा प्लस में ही आता है, माइनस इसका गुणा कर ले चार तीन बारह, के बराबर जीरो, एक सौ चौवालीस हो गया। ये माइनस बारह के, माइनस बारह के इधर पच्छान कर लीजिए तो माइनस इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, बारह के हो जाएगा। आपको के का मान ज्ञात करना है तो आप क्या करेंगे, एक सौ चौवालीस लिखेंगे और बारह गुणा में पच्छान कर लीजिएगा, बराबर बटा में बारह के हो जाएगा। बारह से कटेगा बारह के बारह, बारह से बारह बारह में कटेगा, ठीक है, एक सौ चौवालीस बारह बारह में कटता है। तो यहाँ पे बारह आया, ये हो गया आपका के का मान। तो के का मान कितना आया आपका, बारह। अब चलिए ऑप्शन में देखते हैं कि बारह दिया कहाँ पे है। तो ऑप्शन में देखिए, तो ये आपका पहले वाला ही सवाल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? यदि आपको समझ में आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और साथ में आप वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए किस प्रकार का सवाल है और इसे आप हल कैसे करेंगे। देखिए यहाँ पे नौ नंबर का जो दिया है कि दो आकृतियाँ जिनके आकार समान हो परंतु अमाप आवश्यक रूप से समान न हो तो कहलाते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे देखिए जब दो आकृतियाँ आपस में समान हो, आकृतियाँ समान होने का मतलब क्या होता है, यहाँ समझ लीजिए, जैसे एक त्रिभुज ये बना रहे हैं, और ये भी त्रिभुज इसी प्रकार से बना दे रहे हैं। ये दोनों आपस में क्या है, समान है, तो उसे क्या कहते हैं, तो उसे कहते हैं समरूप आकृति। क्या कहते हैं, समरूप आकृति। समान आकृति मत लगाइएगा, सममिति आकृति और सर्वांगसम आकृति मत लगाइएगा। ये क्या होता है, समरूप आकृति होता है। ये त्रिभुज जब आप पढ़े होंगे या नहीं पढ़े तो इसके आगे जब त्रिभुज वाला चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें समरूप आकृति के बारे में बताया गया है, ठीक है। अब चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इसका सही जवाब तो आपका हो गया। दसवां नंबर देखिए, और देखिए दसवां नंबर के सवाल को आप किस प्रकार से लगाएंगे, बहुत सिंपल सा सवाल है। दसवां नंबर का सवाल देखिए, यदि दो समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाएं तीन अनुपात पाँच के अनुपात में हो तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात होगा। बस इसको समझिए, देखिए आपको समझाने का प्रयास करते हैं, आप तुरंत समझ जाएंगे। देखिए क्षेत्रफलों का अनुपात जो होता है ना, क्षेत्रफल को देखिए ए से दिखाते हैं, तो दो त्रिभुज दिया है तो दो बनेगा। देखिए ए वन मान लीजिए कि यही आपका है, तो इसका मान लीजिए क्षेत्रफल ए वन है, इसका क्षेत्रफल ए टू है, दो त्रिभुज ये है। देखिए जब क्षेत्रफल दिया रहता है और संगत भुजा दिया रहता है तो उनका फार्मूला क्या होता है, A one upon A two बराबर होता है भुजा वन और मतलब ए वन का और भुजा टू, ठीक है, इसका स्क्वायर होता है, ठीक है, मतलब कि अनुपात में होता है। यहाँ पे दिया है तीन अनुपात पाँच, यहाँ क्या करें, ये संगत भुजा है, भुजा का अनुपात दिया है तो इसको क्या करें, तीन बटा के पाँच रखेंगे, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लेंगे। अब तीन का स्क्वायर करेंगे नौ होगा, पाँच का स्क्वायर पच्चीस होगा। इसे अनुपात में लिखेंगे तो किस प्रकार से लिखेंगे, नौ अनुपात पच्चीस लिखेंगे। क्या लिखेंगे, नौ अनुपात पच्चीस। तो आप याद हमेशा रखिएगा, जो दो समरूप त्रिभुज दिए रहते हैं उनके क्षेत्रफलों का जो अनुपात होता है उनके संगत भुजाओं के अनुपात का वर्ग होता है, ये फार्मूला होता है, ठीक है। इससे आप इस सवाल को तुरंत लगा सकते थे। कितना आया, नौ अनुपात पच्चीस। अब ऑप्शन में देखिए नौ अनुपात पच्चीस कहाँ पे दिया है, ये आपका पहले वाला सही हो जाएगा। आप दूसरा मत लगाइए कि देखिए पच्चीस अनुपात नौ दिया है तो ये गलत है। आपको कौन सा सही जवाब होगा, नौ अनुपात पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए ग्यारह नंबर का। देखिए प्रत्येक सवाल को आपको एकदम डिटेल में बता रहे हैं, ठीक है, फिर भी किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट होता है तो कमेंट में लिखिए, आपको जरूर उसका आंसर हम तुरंत देंगे, ठीक है। ग्यारह नंबर का प्रश्न देखिए, यदि किसी त्रिभुज की भुजाएं तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर हो तो वह त्रिभुज होगा। अब देखिए यहाँ पे दिया है तीन, चार, पाँच। अब देखिए इसको पता करने के लिए कौन सा त्रिभुज हो सकता है, तो आप देखिए कैसे पता करेंगे। तो एक होता है पाइथागोरस प्रमेय। क्या होता है, पाइथागोरस प्रमेय। पाइथागोरस प्रमेय देखिए लिख देते हैं पूरा, पाइथागोरस प्रमेय। जब पाइथागोरस प्रमेय आप पढ़े होंगे तो आपको पता होगा क्या फार्मूला होता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर क्या होता है आपस में बराबर होता है, ठीक है, ये होता है। देखिए कर्ण जो होता है सबसे लंबी भुजा होता है, कर्ण मतलब ये देखिए सबसे बड़ी भुजा रहेगा उसका स्क्वायर कीजिएगा, स्क्वायर कर लीजिए। आधार इसमें से कोई ले लीजिएगा, ठीक है, तीन ले चलिए हम ले लेते हैं आधार को, स्क्वायर कर लेते हैं। लंब कितना है चार का स्क्वायर, ये दोनों पक्ष आपका बराबर होना चाहिए। देखिए पाँच का स्क्वायर करेंगे पच्चीस होगा, तीन का स्क्वायर नौ होगा, चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा, पच्चीस नौ और सोलह जोड़ लीजिए कितना हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा। देखिए जैसे ही दोनों साइड लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर होता है तो आपको पता होगा कि पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग किसमें करते हैं, समकोण त्रिभुज में ही करते हैं। किसमें, समकोण त्रिभुज में, ठीक है। यहाँ पे आपका समकोण त्रिभुज में ये लगता है और दोनों पर जैसे ही बराबर हो जाएगा लिखेंगे समकोण त्रिभुज होगा, दोनों बराबर नहीं होगा तो आप लिख सकते हैं समकोण त्रिभुज नहीं होगा। लेकिन आपको एक चीज़ बता दें कि जब भी इस प्रकार से सवाल पूछेगा तो आपका समकोण त्रिभुज का ही पूछता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन देखिए कौन सा होगा, समकोण त्रिभुज देखिए तो ये वाला आपका सवाल सही हो जाएगा। समझ में आ गया। आपसे बोर्ड के एग्जाम में जब भी ऐसा सवाल पूछेगा तो आपको मैक्सिमम 99% परसेंटेज उम्मीद रहता है कि आपका समकोण त्रिभुज का ही ये दिया रहता है, तो आप बिना पढ़े भी समकोण त्रिभुज लगा देंगे तभी पे आपका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब देखिए आपके सामने अगला है बारह नंबर का सवाल। देखिए बारह नंबर का सवाल क्या कह रहा है, देखिए बारहवां सवाल पढ़िए। दो समरूप त्रिभुजों के परिमाप क्रमशः 10 सेंटीमीटर 15 सेंटीमीटर है तो इनके क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए। देखिए अभी इसके ऊपर आपको दसवां नंबर का सवाल हल कराए हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे दिया है दो समरूप त्रिभुजों के परिमाप, ठीक है, क्रमशः कितना है दस और पंद्रह सेंटीमीटर है। यहाँ पे देखिए आपका क्या होता है, पहले त्रिभुज का परिमाप, फार्मूला फार्मूला बस केवल देखिए, पहले त्रिभुज का त्रिभुज का परिमाप जो होता है परिमाप और बटा में दूसरे त्रिभुज का जो परिमाप होता है क्या होता है, दूसरे त्रिभुज का परिमाप का परिमाप। इन सभी फार्मूला को आप लिखते रहिए, ठीक है। इसलिए बोल रहे हैं कि आप पतली सी एक कॉपी बना लीजिए, उसको जितने भी क्वेश्चन करा रहे हैं उसको एक जगह नोट्स करते रहिए। देखिए पहले त्रिभुज का परिमाप दूसरे त्रिभुज का जो परिमाप होता है तो पहले त्रिभुज की जो संगत भुजा होता है, चलिए संगत भुजा को मान लीजिए हम ए वन मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं ए वन, और दूसरे त्रिभुज के परिमाप का संगत भुजा क्या मान लेते हैं ए टू मान लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए पहले त्रिभुज के परिमाप और दूसरे त्रिभुज का जो परिमाप का अनुपात होता है उसके संगत भुजा का अनुपात का होता है, अनुपात होता है। तो यहाँ पे देखिए कितना दिया है, चलिए देखते हैं। पहले त्रिभुज और दूसरे त्रिभुज का परिमाप कितना दिया है दस और पंद्रह दिया है। तो यहाँ पे कितना लिखेंगे दस लिखेंगे और बटा में पंद्रह लिखेंगे, ये आएगा ए वन बटा के ए टू आ जाएगा। इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, देखिए पाँच दूना के दस, पाँच तेईस पंद्रह, यानी कि दो बटा के तीन आया। ए वन अपन कितना आया आपका, ए टू आया। ए वन अपन ए टू का मान आ गया आपका इतना। अब देखिए आपको एक चीज़ पता होगा, क्या अभी आपको बताए थे, क्या बताए थे कि त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात पूछ रहा है ना, इनके क्षेत्रफलों का अनुपात, तो क्षेत्रफलों का अनुपात का फार्मूला क्या बताए थे, ए वन माने पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल अपान दूसरे क्षेत्र दूसरे त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात जो होता है उनके संगत भुजा का अनुपात होता है। यह संगत भुजा क्या है आपका, ए वन अपान ए टू होता है और इस पर क्या होता है, स्क्वायर होता है। अब यहाँ मान रख लीजिए, कितना दिया है, दो दिया है, दो बटा के तीन दिया है, दो बटा के तीन रखिए। अब इसका स्क्वायर कर लीजिए। देखिए क्या करेंगे यहाँ पे, दो का स्क्वायर करेंगे चार होगा, तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा, अनुपात में लिखेंगे चार अनुपात नौ हो जाएगा। कितना आया आपका, चार अनुपात नौ हो गया। अब चलिए देखिए चार अनुपात नौ कहाँ पे दिया है, तो देखिए आपका कौन सा जवाब सही होगा, बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा। समझ में आ रहा होगा। देखिए ये सभी जो सवाल है आपके जो एक क्लास दस में आप लोगों को त्रिभुज वाला चैप्टर है उसमें से ये सवाल पूछा गया है आपका, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला है तेरह नंबर का सवाल, और तेरह नंबर का सवाल देखिए आपका आ गया त्रिकोणमिति से संबंधित सवाल। देखिए तेरहवा है, यदि टेन थीटा बराबर आठ बटा के पंद्रह तो कोसेक थीटा का मान होगा। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ठीक है, देखिए ध्यान से दे-, देखिए, फिर इसके बाद आप तो सिंपल से लगा लेंगे, बहुत सिंपल तरीका से। देखिए ये सवाल टेन थीटा, देखिए यहाँ पे पहले दिया है तो इसको लिखते हैं टेन थीटा बराबर आठ बटा के पंद्रह होता है। देखिए टेन थीटा का फार्मूला क्या होता है, इसको लगाते हैं, फिर उसके बाद देखिए टेन थीटा का फार्मूला होता है लंब बटा के आधार होता है। देखिए ये कितना टेन थीटा का मान दिया है, आठ बटा के पंद्रह दिया है। इसका मतलब लंब कितना हुआ, आठ हुआ, आधार कितना हुआ, पंद्रह हो गया। समझ में आ गया। आपको कोसेक थीटा ज्ञात करना है ना, जब भी आपको इस प्रकार सवाल पूछे तो आपको पाइथागोरस प्रमेय से पहले लंब, कर्ण और आधार तीनों भुजा पता होना चाहिए। तो देखिए आपको लंब पता है, आधार पता है, लेकिन कर्ण आपको नहीं पता है। तो कर्ण को पता करने के लिए आप लगाएंगे पाइथागोरस प्रमेय। अभी पाइथागोरस प्रमेय आपको बताएं, क्या बताएं, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर होता है, ये फार्मूला होता है आपका, ठीक है। यहाँ मान रख लेते हैं, कर्ण का मान कि, आधार का मान कितना दिया, आठ, आठ का स्क्वायर कर लीजिए प्लस लंब कितना दिया, पंद्रह, पंद्रह का स्क्वायर कर लीजिए। इसको हल करते हैं, देखिए आठ का स्क्वायर चौंसठ हो जाएगा, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस हो जाएगा। अब इसको आप क्या करेंगे, जोड़ लेंगे। चलिए जोड़ते हैं, देखिए पाँच चार नौ, छः दो आठ, दो सौ नवासी, ये आया आपका कर्ण का स्क्वायर बराबर आया, ठीक है। स्क्वायर हटाने के लिए आपको बार बार समझा रहे हैं कि स्क्वायर जब भी हटाना है तो दोनों पक्षों का आप कर्ण ले लीजिए। तो यहाँ पर कर्ण बराबर क्या हो जाएगा आपका, दो सौ नवासी का वर्गमूल आप सभी को पता है कितना होता है, सत्रह होता है। ये होता है कर्ण। देखिए आपको लंब पता चल गया, आधार पता चल गया, कर्ण पता चल गया। आपसे पूछ क्या रहा है, कोसेक थीटा। यहाँ पे देखिए कोसेक थीटा बराबर क्या होता है आपका फार्मूला में, कोसेक थीटा बराबर होता है कर्ण बटा के लंब होता है। कर्ण बटा क्या होता है? लंब। साइन का उल्टा होता है। कर्ण आया है सत्रह, लंब कितना है आपका? चलिए लंब देखिए कितना है, आठ है। ठीक, आंसर कितना होगा? सत्रह बटा के आठ होगा। अब चलिए आंसर देखते हैं सत्रह बटा के आठ कहाँ पे दिया है। तो आंसर देखिए आपका पहला वाला ही सही मिल जाएगा आंसर, ठीक है। अब देखिए आप ऑप्शन को लगाते समय हमेशा ध्यान से लगाइएगा, इसलिए कि देखिए आपको ऑप्शन यहाँ सत्रह बटा के आठ लिखा है जबकि आठ बटा के सत्रह लिखा है, तो इस तरह आप ध्यान दे के ही लगाइएगा। तो आपका आंसर कोसेक थीटा का मान आया था सत्रह बटा के आठ, तो इसलिए ए वाला आपका जवाब क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए यहाँ चौदह नंबर का सवाल, यदि ये भी त्रिकोणमिति से सवाल है, यदि टू का तीन थीटा बराबर एक तो थीटा का मान होगा। अब यहाँ पे ऑप्शन दिया है थीटा का मान क्या हो सकता है आपको बताना है। चलिए इस सवाल को पूरा लगा के बताते हैं आपको। यहाँ पे देखिए आपका दिया है टू कास तीन थीटा बराबर कितना एक, तो कास थीटा बराबर कितना हो जाएगा, कास तीन थीटा बराबर ये गुणा में दो है तो पक्षांतर करेंगे तो एक बटा के दो हो जाएगा। अब आप ये केवल हमको बताइए, ठीक है, कि कास थीटा के रूप में किसका मान एक बटा के दो होता है, तो ये होता है काट कास साठ अंश का मान। किसका होता है? कास साठ अंश का। कास से कास आपका हट जाएगा तो तीन थीटा बराबर कितना होगा, साठ अंश होगा। तो थीटा बराबर साठ और तीन गुणा में तो पक्षांतर करेंगे तीन कर देंगे, थीटा बराबर तीन का भाग देंगे कितना मिल जाएगा, बीस है। तो थीटा का मान कितना हुआ आपका, बीस अंश हुआ। तो इस प्रकार से जब भी आपके सामने सवाल मिलेगा तो आप इस सवाल को इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में लगाइएगा, बहुत सिंपल तरीका से सवाल लग जाएगा आपका, ठीक है। तो देखिए इसका जवाब क्या होगा आपका, थीटा बराबर बीस अंश, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए कितने सिंपल तरीका से सवाल आप लगा रहे हैं। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, क्या है कि दो वृत्तों की परिधियों में तीन अनुपात दो का अनुपात उनके क्षेत्रफलों का अनुपात होगा। देखिए ये सवाल तो अभी आपको बताएं, ये तो एक लाइन में लग जाएगा, अभी समझाए थे। देखिए कैसे लगाएंगे, आपको बताए थे कि दो वृत्तों की परिधियों में जो अनुपात होता है उनके संगत भुजाओं का अनुपात होता है। तो संगत भुजा मान लीजिए ए वन है, यहाँ पे ए टू है, इसके बराबर होगा तीन बटा के दो हो जाएगा। उनके क्षेत्रफलों का अनुपात, तो क्षेत्रफल का अनुपात क्या होता है, उनके संगत जो भुजा का अनुपात आता है, ठीक है, उनके भुजाओं का क्या होता है, वर्ग होता है। क्षेत्रफल का अनुपात यानी A one upon A two का क्या कर लेंगे, स्क्वायर कर लीजिए। देखिए तीन बटा के दो है, तीन बटा के दो का स्क्वायर कर लीजिए। देखिए तीन का स्क्वायर करेंगे नौ और दो का स्क्वायर करेंगे चार हो जाएगा। तो इसका अनुपात लिखेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन अनुपात नौ अनुपात चार हो जाएगा। तीन का स्क्वायर नौ और दो का स्क्वायर चार, तो ये अनुपात में लिखेंगे तो नौ अनुपात चार हो जाएगा। ये सवाल आपको अभी बताए हैं, उस सवाल को जाके देख लीजिए, वहाँ पे एकदम डिटेल में बताए हैं, ठीक है। अब वहाँ पे आपको डिटेल में बताएं, इसीलिए आपको यहाँ पे इस तरह लिख दिए हैं। तो नौ अनुपात चार देखिए कहाँ पे दिया है, तो नौ अनुपात चार, ये डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। समझ में आ रहा होगा आपको।
अगला देखिए सोलह नंबर का सवाल। आपको देखिए सोलह नंबर का सवाल क्या है आपका, ध्यान से देखिए। कह रहा है सवाल में, यदि एक समान त्रिज्या आर के दो अर्धगोलों को उनके आधार से जोड़ा जाता है तो इस नए बने ठोस का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। चलिए इस सवाल को समझिए, बहुत सिंपल सा है। अर्धगोला कह रहा है ना, देखिए एक अर्धगोला ये बना ले रहे हैं, ये है आपका अर्धगोला, ये है आपका क्या है अर्धगोला। एक अर्धगोला और बना दे रहे हैं, ठीक है, एक अर्धगोला क्या करें और बना दे रहे हैं इस तरह, दो अर्धगोला है, इसका भी क्या है ये, और दोनों की त्रिज्याएं आपस में क्या है आर है, यानी इसका त्रिज्या आर है, इसका भी त्रिज्या क्या है आर है। इसको कह रहा है एक दूसरे के ऊपर रख देंगे तो देखिए ये अर्धगोला है इस तरह, ये अर्धगोला है, इसी के ऊपर एक अर्धगोला और रख दिया जा रहा है, ठीक है, ये अर्धगोला समझिएगा। ये क्या हो जा रहा है आपका, एक गोला बन जाएगा। क्या बन जाएगा, गोला। और गोला का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, तो इसका फार्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। तो देखिए गोला का ये और ये मिलाएंगे, दोनों भाग को एक में मिला देंगे तो ये आपका क्या बन जाएगा, एक गोला बन जाता है। और गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर होता है। यहाँ पे इसका सही जवाब देखिए फोर पाई आर स्क्वायर कहाँ पे, ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा। यहाँ पे केवल आपको ठोस का क्या बताना था, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का केवल फार्मूला बताना था। अगला प्रश्न देखिए सत्रह नंबर का, ध्यान से देखिए, बहुत सिंपल सा सवाल है आपका। निम्नलिखित में से कौन केंद्रीय प्रवृत्ति के माप नहीं है? तो पहले तो आपको यही पता होना चाहिए कि केंद्रीय प्रवृत्ति की माप कौन कौन सा होता है। तो यहाँ पे देखिए आप याद रखिएगा, केंद्रीय प्रवृत्ति के माप जो होता है, केंद्रीय प्रवृत्ति, ठीक है, चलिए ऊपर थोड़ा सा लिख देते हैं, केंद्रीय प्रवृत्ति की माप जो होता है कौन कौन सा होता है, तो एक होता है आपका माध्य होता है, क्या होता है, एक माध्य होता है। दूसरा क्या होता है, माध्यिका होता है, ठीक है, और तीसरा क्या होता है, बहुलक होता है, बहुलक। ये जो तीनों हैं, माध्य हुआ, माध्यिका हुआ, बहुलक हुआ, ये केंद्रीय प्रवृत्ति के माप होता है। इसके अलावा देखिए अब ऑप्शन में देखिए, देखिए केंद्रीय प्रवृत्ति के यहाँ पे नहीं पूछा है, जबकि केंद्रीय प्रवृत्ति के माप जो होता है माध्य होता है, माध्यिका होता है, बहुलक होता है, जबकि मानक विचलन जो होता है केंद्रीय प्रवृत्ति के माप नहीं होता, इसलिए इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, अब देखिए अगला प्रश्न किस प्रकार से है, ये सांख्यिकी से संबंधित आपका एक चैप्टर है जो तेरहवां नंबर का होगा या चौदहवां होगा, इसमें से सवाल पूछा गया है। देखिए सवाल क्या है आपका, एक से नौ तक की प्राकृतिक संख्याओं का समांतर माध्य पूछा है कि एक से लेकर नौ तक की प्राकृतिक जो संख्याएं होता है उसका समांतर माध्य क्या होगा। पहले नंबर तो एक से लेकर नौ तक की प्राकृतिक संख्या लिखिए, देखिए लिखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ हो गया। ये क्या है आपका, एक से लेकर नौ तक की प्राकृतिक संख्या हो गया। समांतर माध्य बराबर क्या होता है, समांतर माध्य बराबर होता है आपका कि सभी पदों का योग, सभी पदों का योग बटा में अब क्या हो जाएगा, पदों की संख्या, यानी कितने पद है, पदों की संख्या। अब चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं सभी पदों का योग, यानी यहाँ पे जो लिखा है सबका योग कर लीजिए, एक प्लस दो प्लस तीन चार पाँच छः सात आठ प्लस नौ, और बटा के पदों की संख्या, मतलब पदों की संख्या मतलब ये क्या है, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ हो जाएगा। अब चलिए सबको जोड़ लीजिए, देखिए एक में दो जोड़ेंगे तीन, तीन छः चार दस, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस और छः इक्कीस और सात अट्ठाईस, अट्ठाईस में आप आठ जोड़ दीजिए, ठीक है, तो हो जाएगा छत्तीस, छत्तीस और नौ पैंतालीस, कितना होगा पैंतालीस बटा के नौ, नौ से कटेगा पाँच बार में, यानी एक से लेके नौ तक की प्राकृतिक संख्याओं का समांतर माध्य कितना होगा, पाँच होगा। चलिए अब ऑप्शन देखते हैं, पाँच कहाँ पे दिया है, तो ये दिया है आपका ए वाला ऑप्शन। इस प्रकार से इस सवाल को लगाइएगा, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अगला सवाल देखिए उन्नीस नंबर का, उन्नीस नंबर का कह रहा है यदि किसी बारंबारता बंटन की माध्यिका सोलह तथा माध्य पंद्रह हो तो उसका बहुलक आपको बताना है कि बहुलक क्या होता है। देखिए आप इस सवाल को लगाने से पहले आपको फार्मूला पहले पता होना चाहिए कि बहुलक बराबर फार्मूला क्या होता है। फार्मूला जब पता रहेगा तब आसानी से सवाल लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए बहुलक बराबर फार्मूला होता है, आपका फार्मूला याद रखिएगा, बहुलक बराबर तीन गुणे माध्यिका होता है, क्या होता है माध्यिका, माइनस करते हैं दो गुणे माध्य कर देते हैं, ये होता है बहुलक का फार्मूला होता है। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। यहाँ देखिए तीन गुणे माध्यिका, इसमें देखिए सवाल में कितना दिया है, माध्यिका दिया है सोलह, तो यहाँ पर रखिएगा सोलह माइनस दो गुणे माध्य कितना दिया है, माध्य दिया है पंद्रह, तो पंद्रह रख लीजिए और इसको केवल हल कर लीजिए। अब चलिए हल करते हैं, देखते हैं कितना आता है। देखिए सोलह का गुणा तीन में तो सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा, माइनस पंद्रह दूना के तीस हो जाएगा। अब इसको घटा लीजिए, देख लीजिए कितना आ रहा है, तो आपका आ जाएगा अड़तालीस में से तीस घटाएंगे तो अट्ठारह आ जाएगा। यहाँ पे बहुलक कितना हो जाएगा आपका, तीस हो जाएगा। अब चलिए सॉरी दोस्तों अट्ठारह हो जाएगा। यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं अट्ठारह कहाँ पे दिया है, तो ये बी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा सही, तो उसका बहुलक कितना हो गया अट्ठारह हो गया। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन जो बीसवां नंबर का है, प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं की माध्यिका होगी। अब यहाँ पे माध्यिका पूछा है कि माध्यिका कितना होगा, तो पहले तो हम यहाँ पे लिखते हैं प्रथम दस प्राकृतिक संख्या, यानी प्राकृतिक संख्या लिखिए। देखिए प्राकृतिक संख्या क्या होगा, एक होगा, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ये दस प्राकृतिक संख्या होगा। इसका क्या पूछ रहा है आपसे, माध्यिका पूछ रहा है। माध्यिका देखिए लगाएंगे, बहुत ट्रिक से लगाएंगे। देखिए ऊपर वाला जो सवाल यहाँ पे बताए थे ये समांतर माध्य बताए थे, अब आपसे पूछ रहा है माध्यिका, यहाँ पे माध्यिका देखिए निकालने का सबसे ट्रिक और सबसे कम समय में कैसे निकालेंगे। देखिए आप पहले संख्या गिन लीजिए कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस को है तो आधा आधा बांट दीजिए। देखिए चार को संख्या इसको अलग कर देते हैं, इधर से चार संख्या अलग कर देते हैं। देखिए बीच में दो संख्या आपका आ रहा है, आपको क्या करना है, इन्हीं दोनों संख्याओं को जोड़ के दो का भाग दे देंगे, यानी पाँच प्लस छः को जोड़ेंगे, इसमें क्या करेंगे दो से भाग दे देंगे। यहाँ पे छः पाँच कितना होगा, ग्यारह बटा के दो हो जाएगा, भाग देंगे पाँच दशमलव पाँच हो जाएगा। माध्यिका वाला जब भी आपसे सवाल पूछे तो इसी प्रकार से, जैसे आपको पता इसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में लगाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए ऑप्शन देखते हैं, पाँच दशमलव पाँच कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन देखिए आपका डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो यहाँ, यहाँ तक आपका दीर्घ बीस बहुविकल्पी जो प्रश्न था आपको डिटेल में बताए हैं। अगले प्रश्नों को चलिए आपको बता देते हैं। देखिए आपका खंड ब है, ठीक है, जिसमें वर्णनात्मक प्रश्न पूछा जाएगा। टोटल कितने नंबर के रहते हैं, पचास नंबर के यहाँ से पूछे जाते हैं। यहाँ पे देखिए आप सवाल देख लीजिए किस प्रकार का सवाल आपसे पूछ, पूछा जाएगा बोर्ड के एग्जाम में। सिद्ध कीजिएगा पाँच प्लस कड़ी तीन एक अपरिमेय संख्या है। देखिए ये जितने भी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं आपको नेक्स्ट वीडियो इसका लाएंगे तो वहाँ पर करा देंगे कि ये बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, इसलिए इसका नेक्स्ट पार्ट लाएंगे तो वहाँ पर इन सभी प्रश्नों को कराने वाले हैं। ये सभी प्रश्न आप देख लीजिए, जितने भी प्रश्न हैं आप पूरा पेपर को यहाँ पर देख सकते हैं, ये पेपर आपके सामने है। चलिए देखिए अगला देखिए, देखिए अगला क्वेश्चन इस प्रकार से आपका है, सभी प्रश्न आपको कराएंगे, ठीक है। तो आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप सभी को आपके कक्षा दस के जितने भी विषय हैं सभी विषय के आपके 2025 का एक प्रकार जितने भी वायरल पेपर है सभी वायरल पेपर को आपको करा कराते हैं। आप जाके प्लेलिस्ट से उन सभी पेपरों को देख सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपका नेक्स्ट वीडियो जब आएगा मैथ का तो उसमें आपको ये दीर्घ उत्तरीय जो प्रश्न है इन सभी प्रश्नों को कराने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।